Friends, welcome to channel Agri with Avant. Today further continue our entomology series. Today we discuss about the antenna. ये वाला कंटेंट मैंने अलग अलग जो साइंटिस्ट हैं उनके द्वारा प्रिपेयर किया हुआ डायरेक्ट उठाया है ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके, और वीडियो का क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है जिन्होंने इसे कंटेंट को प्रिपेयर किया है। अब हम बात करते हैं एंटीना के बारे में। एंटीना बेसिकली क्या होता है, ये फर्स्ट पेयर ऑफ अपेंडेजेस होता है हेड का, मीन्स हेड का फर्स्ट जो एक्सटेंशन होता है वही हमारा एंटीना होता है। जितने भी इंसेक्ट हैं सभी के अंदर एंटीना पाया जाता है, किसको छोड़कर, हमारे प्रोटूरा को छोड़कर हमारे सब के अंदर क्या पाया जाता है, एंटीना पाया जाता है। ये इंसेक्ट के हेड वाले रीजन में, जो इन फ्रंट वाला रीजन है उसमें पाया जाएगा और कंपाउंड आई के आसपास पाया जाएगा। जो एंटीना है इसके अंदर बहुत सारे सेगमेंट होते हैं, नंबर ऑफ सेगमेंट, लेकिन मेनली ये तीन रीजन्स में डिवाइडेड है। सबसे पहला जो हमारा बेसल रीजन है, जो हमारा स्टार्टिंग में बेस के पास, हेड के पास रीजन है, उसे हम स्केप कहते हैं, S C A P E, scape. और जो मेम्ब्रेनस रीजन के अंदर धसा हुआ होता है हेड वॉल के, और ये स्लाइटली पाइवोटेड होता है सिंगल मार्जिनल पॉइंट में, मीन्स एक सिंगल पॉइंट से निकला हुआ होता है। और ये एंटीनिफर होता है और ये फ्री होता है मूव करने के लिए, हर डायरेक्शन के अंदर ये मूव करता रहता है। और दूसरा सेगमेंट कौन सा हमारा, पेडिसेल। पहला हमारा स्केप है, दूसरा हमारा पेडिसेल है। जो हमारा पेडिसेल ये छोटा होता है किसकी बजाय, स्केप की बजाय, और ये सिमिलर सेगमेंट। और जो हमारा थर्ड वाला सेगमेंट हो गया वो हमारा फ्लैजिलम। इसके अंदर जो तीसरा पार्ट फ्लैजिलम है, इसके अंदर कई सारे सेगमेंट होते हैं जो छोटे-छोटे सब मिलकर फ्लैजिलम को बनाने का काम करते हैं। और जो प्रत्येक सेगमेंट है उसको हम क्या कहते हैं, एनुलस कहते हैं। और ज़्यादातर आप जितनी भी मॉडिफिकेशन देखोगे अलग-अलग इंसेक्ट में, वो ज़्यादातर कौन से वाले रीजन में होती है, फ्लैजिलम में। अब तक हमने क्या क्या देख लिया कि बेसल हमारा सेगमेंट होता है स्केप, और फिर उसके बाद कौन सा होता है हमारा पेडिसेल, और थर्ड होता है फ्लैजिलम। और फ्लैजिलम होता है उसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे सब सेगमेंट भी होते हैं। आगे मैं इसको आपको पूरा डायग्राम भी दिखाऊंगा। अब देखो पेडिसेल्स है मोस्ट ऑफ इंसेक्ट्स में सिर्फ स्प्रिंगटेल और डाइप्लूरॉन्स को छोड़ के एक स्पेशल सेंसरी ऑर्गन होता है जिसे हम जॉन्स्टन ऑर्गन भी कहते हैं, जॉन्स्टन ऑर्गन। और ये हियरिंग का और ऑडिटरी मीन्स हियरिंग वगैरह का काम, सुनने का काम भी करता है। मेल मॉस्किटो में परसेप्शन ऑफ साउंड मीन्स आपने कभी मच्छर की आवाज़ सुनी होगी जो भी भी आवाज़ करता रहता है, वो कहाँ से आती है, वो इसी एंटीना, एंटीना से आती है। और ज़्यादातर कई इंसेक्ट में ये क्या भी काम करता है, एयर स्पीड मीन्स किस स्पीड से वो रन कर रही हैं एयर के अंदर, उसको भी ये यही डिसाइड करता है हमारा एंटीना का। एंटीना को हम फीलर ऑर्गन्स भी कहते हैं, मीन्स जो फील करने का काम करते हैं। अगर हम जनरल फंक्शंस की बात करें एंटीना की, मीन्स एंटीना किस किस चीज़ में काम आता है, मीन्स पहला ये टैक्टिकल ऑर्गन्स है, मीन्स सेंसिटिव टू टच है, इसके अंदर सेंसिटिविटी पाई जाती है। साथ में ये रेस्पिरेशन का भी काम करता है, क्योंकि कुछ जो एक्वेटिक इंसेक्ट हैं जो मच्छर की स्टार्टिंग वाले इनिशियल स्टेज होती है, जैसे वो एक्वेटिक होती है, उसी तरह औरों के अंदर भी एक्वेटिक स्टेज के अंदर ये एयर फनल का भी काम करता है। डेंजर को डिटेक्ट करता है, फूड को डिटेक्ट करता है, और पाथ को किस रास्ते पे उसे जाना है ये भी एंटीना डिटेक्ट करता है।
हियरिंग का भी काम करता है, स्मेलिंग का भी काम करता है मॉस्किटो में। उसी तरह दूसरे इंसेक्ट के साथ सेम स्पीसीज के दूसरी स्पीसीज के उनके साथ जो कम्युनिकेशन करने का भी काम करता है वो कौन करता है, हमारा एंटीना ही करता है। जैसे आपने चींटियों को देखा होगा, दो चींटी आपस में अपने एंटीना को भिड़ाते हुए चलती हैं, वो सेम कहाँ से आता है, इसी एंटीना का फंक्शन है वो। साथ में जो मेल फ्लीज हैं हमारे, वो फीमेल के साथ मेटिंग के दौरान जो क्लैप्स मीन्स जो उनके साथ टच कर, करने का काम करते हैं वो एंटीना के थ्रू ही करते हैं। साथ में जो हमारे मैंडिबल्स हैं जो प्रे को होल्ड करते हैं या फिर मैस्टिकेशन ऑफ फूड मटेरियल करते हैं, उसके मैंडिबल्स के फंक्शन में भी ये हमारा एंटीना हेल्प करता है। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म में भी हेल्प करता है, मेल मॉस्किटो में, फीमेल में भी। और साथ में ये ह्यूमिडिटी डिटेक्टर्स होते हैं, हमारा जो ट्राइबोलियम कैस्टेनियम होता है उसके अंदर जो ह्यूमिडिटी है मीन्स नमी को महसूस करने का, डिटेक्ट करने का काम भी यही करता है। साथ में हमने अलग-अलग जो इंसेक्ट को क्लासीफाई किया है वो किसके बेस पे किया है, हमने एंटीना के बेस पे किया है। अब हम आगे इसकी मॉडिफिकेशन देखेंगे। पहले एक बार इसका डायग्राम देखते हैं क्योंकि डायग्राम से हर चीज़ क्लियर होती है। ये देखो, ये स्टार्टिंग वाला हेड कैप्सूल वाला रीजन हो गया हमारा, जहाँ से हेड कनेक्ट होता है। उसके बाद हमारा जो फर्स्ट पार्ट था, जो हमने कहा था कि स्केप, फर्स्ट हमारा स्केप हो गया। उसके बाद एक छोटा सा जंक्शन टाइप में आता है, वो होता है पेडिसेल। ये हमारा पेडिसेल है। उसके बाद हमारा जो भी रीजन बच गया यहाँ से लेके यहाँ तक, ये सब हमारा क्या है, फ्लैजिलम है। फ्लैजिलम फर्दर छोटे छोटे सब सेगमेंट में डिवाइडेड। देखो ये रहे, ये जितने भी ये सब सेगमेंट है यहाँ से लेके ये सब सेगमेंट हमारे फ्लैजिलम के अंदर ही पाए जाते हैं, स्केप, पेडिसेल और फ्लैजिलम, ठीक है। और ये एंटीफर, ये हमारा उसमें जंक्शन में है। अलग-अलग उसकी अरेंजमेंट के मसल्स के हिसाब से दो तरह के हमने एंटीना को मीन्सली मेनली डिस्क्राइब किया है। Annulated means the whole movable by two set of muscles, means जिसके अंदर दो मसल्स के कारण पूरा एंटीना मूवेबल होता है। जैसे हमारा लेवेटर है और डिप्रेसर मसल्स हैं, इनके कारण हमारा सारा का सारा एंटीना मूव करता रहता है। इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करूँगा क्योंकि इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये मेनली थाइसनोरो में जो सिल्वर फिश होते हैं हमारे और टेरिगोट ऑर्डर में पाया जाता है हमारा एनुलेटेड एंटीना। इसी तरह अगर हम सेगमेंटेड एंटीना की बात करें तो ये कोलम्बोलम और डाइप्लूरा में पाया जाता है। और musculature at the base, base का जो एंटीना का बेस है वो मस्कुलर रीजन होता है थोड़ा, हाँ ठीक है। और जॉन्स्टन ऑर्गन इसके अंदर एब्सेंट होते हैं सेगमेंटेड एंटीना के अंदर। अब हम बात करते हैं मॉडिफिकेशन ऑफ एंटीना की। ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का कि कैसे कैसे अलग अलग इंसेक्ट में कैसे कैसे वो मॉडिफाइड हुआ है। सबसे पहला आता है हमारा सेटेसियस एंटीना, जिसे हम ब्रिस्टल या विप टाइप भी कहते हैं। इसके अंदर जो सब सेगमेंट है वो क्या हो जाते हैं, डायमीटर में डिक्रीज होते चले जाते हैं लास्ट फाइनल स्टेज की तरफ। ये देखो आप, ये स्टार्टिंग वाला एंटीना हमारे जो सेगमेंट्स हैं ये लास्ट की तरफ जैसे जैसे जाएंगे बिल्कुल छोटे होते जा रहे हैं।
ये सब हमारे सेटेसियस एंटीना के अंदर पाया जाता है। ये किसके अंदर पाया जाता है? हमारा कॉकरोच हो गया, लीफ हॉपर हो गया और ड्रैगन फ्लाई में ये पाया जाता है। बिल्कुल लास्ट में टेपरिंग एक पतली सी सुई की तरह हो जाता है। इसको आप कॉकरोच में देख भी सकते हैं कि बिल्कुल पतला बाल की तरह हो गया ये सेटियसिस एंटीना। फर्स्ट हो गया क्लियर। अब आता हमारा फिलीफॉर्म एंटीना, मीन्स ये होता है थ्रेड लाइक। इसके अंदर जो सारे के सारे सब, सब सेगमेंट्स हैं वो लगभग इक्वल होते हैं साइज के अंदर और डायमीटर के अंदर, मीन्स सिलेंड्रिकल। इसी में देखो आप लगभग सारे के सारे इक्वल हैं, सारे के सारे सेगमेंट्स, क्योंकि हम फ्लैजिलम में ही ज़्यादातर मॉडिफिकेशन होती हैं, तो जो फ्लैजिलम के सारे के सारे हमारे छोटे छोटे सब सेगमेंट हैं वो लगभग इक्वल साइज में होते हैं। मामूली सा छोटा बहुत थोड़ा बहुत फर्क हो जाता है कई बार, जो लास्ट के सेगमेंट है वो छोटे हो जाते हैं, लेकिन नॉर्मली लगभग सेम ही रहते हैं दूर से हम देखते हैं। ये हमारा ग्रास हॉपर में, टाइगर बीटल में, ग्राउंड बीटल में इसमें देखा जाता है हमारा फिलीफॉर्म एंटीना। इस डायग्राम में आप देख भी सकते हैं फिलीफॉर्म एंटीना का ये एग्जाम्पल है, ठीक है। अब आता है हमारा मोनिलीफॉर्म एंटीना, जिसे हम कहते हैं बीड लाइक, ठीक है। बीड क्या होता है, जो हमारे मोती की जो मनी होते हैं उसी तरह हमारा मोनिलीफॉर्म एंटीना उसी के ऊपर बेस है। मीन्स जो स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है सिमिलर और स्फेरिकल गोल गोल गोल, जो हमारे आपने माला भी देखी होगी उसके अंदर सेम स्ट्रक्चर पाया जाता है। ये किसकी तरह दिखता है हमारा string of beads, means means जो मोतियों की माला होती है उसकी तरह दिखता है। ये हमारा टर्माइट में पाया जाता है, मीन्स जो हमारी डिमक होती है उसके अंदर ये पाया जाता है, ठीक है। ये इसमें मोनिलीफॉर्म आप देख भी सकते हैं, ये हमारा टर्माइट हो गया, इसके अंदर ये एंटीना पाया जाएगा। अगर हम नेक्स्ट हमारा आता है सीरेट एंटीना, जिसे हम सो लाइक भी कहते हैं, मीन्स जो आरा होता है उसकी तरह ही दिखता है। एक इस साइड देखो आप, बिल्कुल एक ट्रायंगुलर शेप में, लास्ट में इसके देखो शेप बिल्कुल पैनी नुकीली है, ठीक है। जो हमारा सब सेगमेंट है फ्लैगिलम का, ये पॉइंटेड स्ट्रक्चर हो जाता है एक साइड में, लास्ट जो इस साइड है इसका ये पॉइंटेड स्ट्रक्चर हो गया। इससे ये एक सो की तरह दिखता है। ये मेनली हमें किसमें देख, देखने को मिलता है, डोरा। आपने अगर कॉमनली देखा भी होगा चने के अंदर या फिर वीट के अंदर ये डोरा कॉमनली पाया जाता है, जिसे हम पल्स बीटल भी कहते हैं। उसके अंदर सीरेट टाइप का एंटीना पाया जाता है। ये देखो आप, ये इससे हमें डायरेक्ट पता चल रहा है कि सीरेट टाइप कौन सा होता है। अगर हम पेक्टी, पेक्टिन, पेक्टिनेट की बात करें, ये कोम्ब लाइक होता है, जिसके अंदर जो सब सेगमेंट है फ्लैजेलम का वो इलोंगेटेड प्रोसेसेस होते हैं एक साइड। प्रोसेस मीन्स जो थोड़ा सा एक्सटेंशन होता है। ये हमारे मोथ में, फायर कलर्ड बीटल में पेक्टिनेट टाइप का एंटीना पाया जाता है। डायग्राम से देखो आप, ये हमारा पेक्टिनेट हो गया, इसमें देखो आप, ठीक है।
एग्जाम्पल जरूर याद रख लेना, मोथ है और फायर कलर्ड बीटल है। पेक्टिनेट, अब हमारा आता है बाई पेक्टिनेट। ये लगभग उसी की तरह है, इसमें भी थोड़ा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, लेकिन उसमें सिंगल था, इसमें डबल है। जो हमारे सब सेगमेंट हैं वो उसमें पेयर ऑफ प्रोसेसेस है दोनों साइड, उसमें एक साइड प्रोसेसेस थे, इसमें दोनों साइड हैं। ये किसके अंदर देखा जाता है? हमारा सिल्क मोथ के अंदर दोनों साइड हैं इसके, डबल, इस साइड भी है और इस साइड भी है। ये हमारा बाईपेक्टिनेट और पेक्टिनेट में मेन डिफरेंस है। पेक्टिनेट मैंने आपको बता दिया था कोम्ब लाइक है, और बाईपेक्टिनेट कौन सा है? डबल कोम्ब लाइक है। एग्जाम्पल जरूर याद रखना, एक तो कम से कम सिल्क मोथ में पाया जाएगा। अगर हम क्लावेट की बात करते हैं, जो हमारा नेक्स्ट टाइप का एंटीना है, मॉडिफिकेशन है, इसके अंदर जो कुछ फ्लैजिलम के सब सेगमेंट है वो इनलार्ज हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं और एक दूसरे के साथ थोड़े जुड़े हुए कनेक्शन में रहते हैं। ठीक है, ये बात इसमें मेन डिफरेंस यही है नेक्स्ट वाले में और इसमें दोनों, ये इसमें क्लावेट में ये जुड़े हुए होंगे एक दूसरे से, और जो टिप हो, जो टिप है फ्लैजिलम की लास्ट वाली, वो थोड़ी हमारी सूजन की तरह स्वोलन होता है इसमें, देखो सूजी हुई है पूरी। ये हमारी क्लावेट का एग्जांपल है बटरफ्लाई में कॉमनली है, मोस्ट कॉमनली है, में जो दिखता भी है। ये देखो इसमें ये लास्ट वाली टिप स्वोलन है थोड़ी ही, ये क्लावेट का एग्जांपल है। अगर इसी तरह हम कैप्टिटेट की बात करें तो ये क्या है, नोब लाइक स्ट्रक्चर है इसमें, और इसमें जो कुछ फ्लैजिलम है वो स्टनली इलार्ज हो जाते हैं और एक नोब लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। मीन्स लास्ट वाले जो हैं वो पूरे के पूरे सूज जाएँगे और फ्लैजिलम को एनलार्ज कर देंगे, स्वोलन कर देंगे उसको बेसिकली। और ये थोड़े से एक दूसरे से सेपरेटेड होते हैं, जो मैं रेड रस्ट फ्लावर बीटल में कॉमनली देखने को मिलता है। रेड रस्ट फ्लावर बीटल इसका एग्जाम्पल है। इसमें और पीछे वाले में ये डिफरेंस था, इसमें थोड़े कम कनेक्शन होता है इनके बीच में। ये देखो हमारा फ्लावर कलर्ड बीटल हो गया, ठीक है, red rust flower coloured beetle, ये कैप्टिटेट हो गया। अगर हम लेमिलेट की बात करें, जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसका थोड़ा हम जो कुछ टर्मिनल हैं सब सेगमेंट के फाइनल फ्लैजिलम के, ये इनलार्ज हो जाते हैं लीफ लाइक स्ट्रक्चर में, एक पत्ती के आकार ले लेते हैं। ये देखो ये पत्ती का इसी तरह आकार होता है, इसी तरह पत्ती का आकार होता है, तो वही शेप लगभग इसने ले ली है लेमिलेट टाइप में, लीफ लाइक में। ये डंग रोलर, अगर आपने कॉमनली, अगर आप विलेज बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, अगर ने देखा भी होगा कि जो गोबर को ऐसे गोल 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 ले जाते हैं वो डंग, डंग रोलर होते हैं, इस तरह का इंसेक्ट होता है ये, ये लेमिलेट होता है हमारा। लेमिलेट का एग्जाम्पल है डंग रोलर है ये। अगर हम फ्लाबेल, फ्लाबेलेट की बात करें, फीदर लाइक होता है, इसमें जो कुछ ऊपर वाले सेगमेंट्स होते हैं वो थोड़े से लॉन्ग हो जाते हैं और feather like means feather projection हो जाते हैं इसके अंदर। ये हमारा फ्लेबिला होता है, ये थोड़े लंबे टाइप में हो जाते हैं। ये हमारा किस में देखा जाता है, हमारा सिडार बीटल में देखा जाता है। ये, ये देखो सिडार बीटल हमारा, इसमें फ्लैबिलेट देखा जाएगा। अगर हम जेनिकुलेट की बात करें, इस मीन्स एल्बो टाइप, जैसे हमारी एक तरह हमारी ये बाजू होती है, हमारी हड्डी होती है, उस, उसकी तरह हो जाता है जेनिकुलेट। और जो हमारा स्केप है इसके अंदर ये थोड़ा लंबा हो जाता है। जो हमारा पहला फेज नॉर्मली छोटा ही होता है, फिर पेडिसल तो बिल्कुल छोटा होता है, और लास्ट वाला फ्लैजिलम बहुत बड़ा होता है। लेकिन इसके अंदर जो स्टार्टिंग वाला ये वाला बेस वाला है ये थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, और जो फ्लैजिलम है ये राइट एंगल पे पेडिसल पे मुड़ेगा। ये देखो आप, ये हमारा क्या हो गया, स्केप हो गया स्टार्टिंग वाला, ये हमारा पेडिसल है। फिर लास्ट वाला ये वाला रीजन हमारा कौन सा है, फ्लैजिलम है, जो कनेक्शन करने का काम करता है। कौन, कौन कनेक्शन करने का काम करता है, पेडिसल। ये एकदम राइट एंगल पे मुड़ जाएगा इस तरह, ऐसे। ये हमारा राइट एंगल बन गया 90 डिग्री पे, लगभग इसी, इसी डायरेक्शन में ये मुड़ जाता है। ये हमारा कॉमनली किसमें देखा जाता है, हनी बी और वास्प के अंदर। हनी बी और वास्प, ये हनी बी हो गया, ये हमारा जेनिकुलेट हो गया। अगर हम प्लूमोज की बात करें, ये होता है फीदर लाइक। इसके अंदर जो प्रत्येक सब सेगमेंट है इसके अंदर whorl of hair like process at intersegmental joints, जो प्रत्येक सेगमेंट के जॉइंट्स है, देखो ये, ये जॉइंट है मान लिया, ये जॉइंट है, ये जॉइंट है, ये जॉइंट है, इन सब जॉइंट्स के ऊपर जो हेयर्स का एक गुच्छा टाइप में है वो सब हमारे प्लूमोज में देखा जाता है। और फीदर लाइक प्रोजेक्शंस इसमें डेवलप हो जाती हैं। मेल मॉस्किटो के अंदर देखा जाता है, जो नर मच्छर होता है उसके अंदर कॉमनली प्लूमोज देखा जाता है। पाइलोज की बात करें तो ये ब्रश लाइक हो जाते हैं विद स्पार्स हेयर्स। प्लूमोज और पाइलोज में थोड़ा सा हल्का ही डिफरेंस है ज़्यादा, इसके अंदर भी होल कंटेंट्स हैं लेकिन छोटे हैं, short stiff, less number of hairs, means इसके अंदर बाल तो हैं लेकिन क्या है, छोटे हैं और क्या है, स्टिफ हैं थोड़े ही हार्ड टाइप में। ये हमारे फीमेल मॉस्किटो में देखा जाता है और गाल्ड गोल माइट में देखा जाता है। पाइलोज का एग्जाम्पल है ये। अगर हम अरिस्टेट की बात करें तो फ्लैजिलम इसके अंदर सिर्फ एक सेगमेंटेड होता है, मीन्स अनसेगमेंटेड होता है, पूरा एक सेगमेंट होगा, जैसे पीछे वाले में थे ये, ये सेगमेंट हो गया मान ले, ये सेगमेंट हो गया, इस तरह था वो। लेकिन इसके अंदर क्या होगा, सिंपल ये होगा, इस तरह का स्ट्रक्चर होगा। ये अरिस्टेट है हमारा। और जब अरिस्टेट को हम डोर्सली सिचुएटेड करते हैं तो इसी मॉडिफिकेशन को हम क्या कहते हैं, अरिस्टेट टाइप। ये हमारे जो हमारे कॉमनली हाउस फ्लाई आपने देखी भी होगी तो उसके अंदर ये पाया जाता है। ये देखो हाउस फ्लाई, इसके अंदर ये सामने वाला है। अगर हम स्टाइलेट की बात करें, जो हमारी नेक्स्ट मॉडिफिकेशन है, जो हमारी अरिस्टा है वो टर्मिनली सिचुएटेड होता है और इसी मॉडिफिकेशन को हम स्टाइलेट कहते हैं। ये हमारे हॉर्स फ्लाई और रोबर फ्लाई में देखा जाता है। ये देखो इसमें लास्ट वाले में ये हमारा स्टाइल क्या है, जो अरिस्टा है हमारा वो टर्मिनली एकदम लास्ट पॉइंट पे सिचुएटेड है। स्टाइलेट का ये एग्जाम्पल है हॉर्स फ्लाई और रोबर फ्लाई। होल्ड की अगर हम बात करें तो जो हमारा स्टेसियस है या फिलीफॉर्म है, जो भी हमारे ये सब उसी में होता है। In which there is a whorl of bristles at every point, means एक टाइप पे पूरा का पूरा गुच्छा टाइप में होता है।
देखो ये देखो एकदम इसमें क्या हो गया, पूरा गुच्छा टाइप में होगा हर जगह। ये किस, ये किसमें हमारा देखा जाता है, मैंगो मिली बग। जो मैंगो पे जो बग आता है, मिली बग आता है, उसके अंदर ये होल टाइप में, उस टाइप में एंटीना देखा जाता है उसके ऊपर। ये हमारे सारे के सारे एंटीना के मॉडिफिकेशन हो गए। माउथ पार्ट्स को हमने पिछले वाले वीडियो में कवर ही कर लिया था। आप इन सबको एक बार फिर से वीडियो को रिपीट करके देखो, अगर आपको कहीं पे डाउट है तो अपने कमेंट सेक्शन में अपना डाउट छोड़ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और साथ में ये बात ध्यान रखना कि ये इस वीडियो का क्रेडिट जिन साइंटिस्ट ने प्रिपेयर किया है उसी को, उन्हीं को जाता है। Thanks for watching the video.